हेलो एंड welcome. आज है हमारा सेकंड वीडियो ट्रिक सीरीज़ के ऊपर और आज हम इस वीडियो में आपको याद कराने वाले हैं 22 LANGUAGES जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के एट्थ शेड्यूल में हैं और वहीं से आपके एग्जाम में सवाल आएगा। देखिए, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बताऊं, अगर आप इनमें से कोई भी COURSE ज्वाइन करना चाहते हैं तो दिए गए WhatsApp नंबर पे आप मैसेज कीजिए, आपको बैच में ज्वाइन करा दिया जाएगा। आपके सामने है 22 LANGUAGES of eighth schedule Indian constitution के एट्थ शेड्यूल में जो 22 LANGUAGES है वहां से बहुत बार एग्जाम में सवाल आते हैं। इस वीडियो में हम आपको अमेंडमेंट्स के साथ सबको याद कराएंगे ट्रिक के जरिए, और फिर इसी वीडियो के आखिर पे हम आपके सामने क्वेश्चंस लाएंगे जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं और आपके भी एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे। अच्छा, आपको मैं ये भी बताना चाहता हूं, अगर आप में से किसी बच्चे ने हमारी इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, तब जाके आपको हमारे ये वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं 22 LANGUAGES of eighth schedule of Indian constitution. सबसे पहले आपको ये याद रखना है, इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें जो कॉन्स्टिट्यूशन में एट्थ शेड्यूल है वो बात करता है LANGUAGES के बारे में। और एट्थ शेड्यूल में कितने LANGUAGES है आज? आज है 22 LANGUAGES एट्थ शेड्यूल में। ओके, लेकिन ओरिजिनली 1950 में जब कॉन्स्टिट्यूशन एनफोर्स हुआ तो originally eighth schedule of Indian constitution जो था, ओरिजिनली 1950 की बात कर रहा हूं, जब कॉन्स्टिट्यूशन एनफोर्स हुआ तो ओरिजिनली कितने LANGUAGES थे? 14 LANGUAGES थे स्टार्टिंग में। ओके, 8 LANGUAGES अलग-अलग टाइम पे बाद में ऐड हुए अमेंडमेंट के जरिए, वो भी आपको आज इस वीडियो में याद कराऊंगा। लेकिन ये 14 LANGUAGES स्टार्ट के ओरिजिनली और 8 LANGUAGES जो बाद में अमेंडमेंट से ऐड हुए एट्थ शेड्यूल में, तो आज कितने LANGUAGES है eighth schedule of Indian constitution में अगर ये सवाल आए तो 22 LANGUAGES है एट्थ शेड्यूल में आज। ओके, एट्थ शेड्यूल में ओरिजिनली कितने LANGUAGES थे? 14। एट्थ शेड्यूल में अमेंडमेंट के जरिए कितने LANGUAGES आए? 8। आज एट्थ शेड्यूल में कितने LANGUAGES है? 22। 14 और 8 कितने होते हैं? 22। चलिए अब आपके सामने मैं ट्रिक प्रेजेंट करने जा रहा हूं। याद रखना यह ट्रिक थोड़ी सी कहानी आपको दिमाग में लानी पड़ेगी, तब जाके सब कुछ याद होने वाला है। अब कहानी मैं बोलूंगा, इसको दिमाग में भर लीजिए। सबसे पहले आपको मैं ये यहां पे बताना चाहता हूं, यहां पे थोड़ा सा बताना चाहता हूं, आप दिमाग में ये लाइए। ओके, देखिए आप हैं बहुत इंटेलिजेंट बच्चे हो आप, और आपने क्या किया, मेडिकल में बीडीएस क्वालिफाई किया। मेडिकल में आपने बीडीएस क्वालिफाई किया, वेरी गुड वेरी गुड बच्चा। आपके पापा आपसे खुश हुए और आपको केटीएम बाइक दी। कौन सी बाइक दी? केटीएम बाइक दी, और साथ में केटीएम का एक पुश बैग भी दिया, बहुत खूबसूरत पुश बैग दिया जो बहुत स्पेशल बैग है। तो पापा ने एक तो आपको केटीएम बाइक लाके दी, साथ में के push bag of KTM, KTM का पुश बैग। ओके, और ये पुश बैग जो है इसमें आपको दिया सिंधी नमक। बोला बच्चा आप जा रहे हो अब, अब करने मेडिकल में बीडीएस, तो साथ ले जाओ सिंधी नमक, एनएमके नमक, और बहुत हेल्दी है सिंधी नमक। ठीक है, डन।
आपके सामने जितनी भी LANGUAGES आई ये हैं 22 LANGUAGES ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। ये सारे 22 LANGUAGES ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हैं। के से कश्मीरी, टी से तमिल, एम से मराठी, पी से पंजाबी, यू से उर्दू, एस से संस्कृत, एच से हिंदी, बी से बंगाली, ए से आसामीज, जी से गुजराती, ओ से ओरिया। और आज इसको ओडिया बोलते हैं, पहले ओरिया बोलते थे। वो अमेंडमेंट भी आपको बताऊंगा, एक अमेंडमेंट के जरिए हुआ था, वो भी आपको याद रखना है, सवाल वहां से भी आते हैं। चलिए, लेकिन के क्या है? के है कन्नड़, टी है तेलुगु और एम है मलयालम। और ये जितने भी मैंने आपको बोले ये है 14 LANGUAGES जो ओरिजिनली थे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। फिर जो 8 LANGUAGES अमेंडमेंट के जरिए ऐड हुए और टोटल बन गए 22, ये आपके सामने ये जो मैंने बनाया ये है 8 LANGUAGES। कौन कौन सी LANGUAGE है? सिंधी एक है, एन एम के हो गए 4 LANGUAGES, M B B, M B D S हो गए 4 4 8। ये है सिंधी का मतलब सिंधी नमक, सॉरी सिंधी का मतलब सिंधी LANGUAGE, एन का मतलब है बच्चों एन नेपाली, एम से मणिपुरी, के से कोंकणी, एम से मैथिली, बी से बोडो, डी से डो-, अ, डोगरी और एस से संथाली। ओके, चलिए अब यही आपको समझाऊंगा। अब मैं यहां पे आपको ये दिखाता हूं। देखो बच्चों, अभी मैंने आपको बताया कि K T M push bag of K T M क्या है, और ये पहली 14 LANGUAGES है जो ओरिजिनली 14 LANGUAGES इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के 8th शेड्यूल में थी। 1950 में ये सारी LANGUAGES आई। अब यहां पे कुछ बातों को दिमाग में रखना पड़ेगा आपको। सबसे पहले आपको ये याद रखना पड़ेगा, ये जो ओ एफ है इनका ओ ही आप कंसिडर करेंगे, एफ कुछ भी नहीं है। दूसरा पॉइंट अब याद रख लीजिए कि अमेंडमेंट के जरिए सिंधी LANGUAGE आती है, नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी आती है, मैथिली, बोडो, डोगरी, संथाली आती है। लेकिन कुछ बातें दिमाग में याद रखो, एम यहां पे भी है, एम यहां पे भी है, एम यहां पे भी है। ओके, अब ये कैसे आप करेंगे? एस ऊपर भी है, एस नीचे भी है। अब सुनो, बहुत बार आता है कौन सा अमेंडमेंट से हुआ और कौन सा ओरिजिनली था। अब याद रखो, कुछ पॉइंट्स को दिमाग में रखो जो मैं आपको बोलने वाला हूं। सबसे पहले याद रखो, ये थाली और थाली नीचे ही है लास्ट में। कुछ पॉइंट्स प्लीज याद रखो ट्रिक के साथ। थाली और थाली जहां है वो लास्ट में है, मेडिकल में बीडीएस जो अमेंडमेंट से आया। अब यहां पे और बातें याद रखनी है आपको, चलिए यहां पे बताता हूं आपको। फिफ्टींथ कौन सी LANGUAGE थी जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड हुई? 14 LANGUAGES तो ओरिजिनली थे, तो फिफ्टींथ नंबर पे LANGUAGE कौन सी आई या पहली बार अमेंडमेंट के जरिए कौन सी LANGUAGE आई? तो सिंधी LANGUAGE याद रखना, सिंधी LANGUAGE। और ये ऐड हुआ 1967 में ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट से। ओके, नमक एन एम के, नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी, ये तीन LANGUAGES जो है ये ऐड हुए 1992 का डेट था जब ये ऐड हुई। और किस अमेंडमेंट के जरिए ये तीन LANGUAGES ऐड हुए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के 8th शेड्यूल में? सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट। तो यहां पे आपको याद क्या रखना है कि सिंधी आया ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट से, एनएमके आया सेवेंटी फ़र्स्ट अमेंडमेंट से, और मेडिकल बीडीएस एमबीडीएस आए, चार LANGUAGES आए नाइनटी सेकंड अमेंडमेंट से। कभी-कभी आता है, बताइए नाइनटी सेकंड अमेंडमेंट 2003 जो हुआ 2003 में जो नाइनटी सेकंड अमेंडमेंट हुआ, कितने LANGUAGES ऐड हुए? चार, Maithili, Bodo, Dogri, Santhali. Okay, seventy first amendment 1992 का जो है उसमें कितनी LANGUAGES ऐड हुई? तीन। कौन कौन सी? नमक, एन एम के, नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी। ओके, अच्छा, इसी के साथ साथ ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1967 जो है उसमें कितनी LANGUAGES ऐड हुई? एक ही लैंग्वेज, कौन सी? सिंधी लैंग्वेज। ओके, अब यहां पे याद रखो आप, 21 है यहां पे, 71 है यहां पे, 21 और 71 को मिलाइए, 21 और 71 को जब आप ऐड करते हैं आपको 92 बनता है। ऐसे भी आप थोड़ा दिमाग में याद रख सकते हैं। कुछ और पॉइंट्स है जो आपको बताना चाहूंगा, क्योंकि आप फंसेंगे एक जगह पे, मुझे पता है कहां पे, सुन लीजिए, सुन लीजिए। अगर कभी आए, अ, मेठाली, थाली और थाली, तो नीचे आपने याद रखा, देखो बोडो, डोगरी, थाली, थाली, इतना आप दिमाग में रख लेना प्लीज। और एक बात है बहुत इंपॉर्टेंट आपको कहने वाला हूं, यहां पे भी के है, यहां पे भी के है, यहां पे भी के है, तीन जगह पे के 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 है, केटीएम, केटीएम और ये एनएम के नमक, के के के। अब ऊपर के के में के ए है कश्मीरी, तो ए आया, के के बाद ए आया। ऊपर के के में के ए है कन्नड़, तो ए आया, ए आया दो बार। लेकिन नीचे अमेंडमेंट के जरिए जो के है उसमें कोंकणी है, तो के के बाद क्या आता है? के के बाद ओ आता है, ए नहीं आता। यह भी याद रखना, तीन जगह पे के है, क्योंकि ट्रिक में आप कभी फंसेंगे, बहुत बार सवाल आता है ओरिजिनली 14 LANGUAGES में बताइए कौन कौन सी लैंग्वेज थी, बाद में अमेंडमेंट से जो 8 LANGUAGES आए वो कौन कौन सी अमेंडमेंट है। तो बाद में जो अमेंडमेंट से आई लैंग्वेज के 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 में के ओ, के ओ, ऊपर के ए, के ए। एक पॉइंट सुन लीजिए, ये जो आपका ओ एफ है ओडिया, इसको पहले बोला जाता था O R I Y A, लेकिन eighth schedule of Indian constitution में एक और चेंज आई, एक और अमेंडमेंट हुआ, ये ओरिया का नाम बदल दिया गया उड़िया में। तो याद रखना एक और चार अमेंडमेंट्स होते हैं, तीन तो आपको ऊपर याद रखे, एक आया, एक अमेंडमेंट से सिंधी नमक आया, सिंधी आया सॉरी, दूसरे अमेंडमेंट से नमक आया, तीसरे अमेंडमेंट से एमबीडीएस आया। ओके, अमेंडमेंट आपको पता है 2003 का 92 है, 1992 का 71 अमेंडमेंट आया, 1967 का 21 अमेंडमेंट आया। अब एक और अमेंडमेंट आता है 2011 में, नाइंटी सिक्स्थ अमेंडमेंट एक्ट, और ओरिया जो है लैंग्वेज, ओरिया लैंग्वेज का जो स्पेलिंग है वो चेंज किया गया उड़िया में, ओरिया को उड़िया में चेंज किया गया स्पेल। ठीक है, अब क्लियर है आपके सामने मैं पहला क्वेश्चन लाता हूं। अब देखते हैं आप इन क्वेश्चंस को कर पाएंगे कि नहीं। आपके स्क्रीन के ऊपर पहला क्वेश्चन है, which of the following scheduled LANGUAGES। चलिए शेड्यूल्ड LANGUAGES मतलब आठवें शेड्यूल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो LANGUAGES है उन सबको बोला जाता है शेड्यूल्ड LANGUAGES। आज कितने LANGUAGES है शेड्यूल्ड LANGUAGES? 22। ओरिजिनली कितनी थी? ओरिजिनली कितने थे बताओ मुझे? 14। ऐड कितने हुए बाद में? 8। 8 कैसे ऐड हुए? पहले एक हुआ सिंधी, फिर नमक हुआ, 3 आए, और फिर 4 आए मेडिकल में BDS, BDS. Okay okay, medical में बीडीएस याद रखना, थाली थाली है दो जगह, एक है मेथाली संथाली, मेथाली संथाली, मेडिकल में बीडीएस। बी का मतलब बोडो और डी का मतलब Dogra, B O D O, Bodo और डो, और डोगरी, ठीक है, बोडो और डोगरी। चलिए डन।
आपके स्क्रीन के ऊपर पहला क्वेश्चन है, आप बताइए इनमें से जो शेड्यूल्ड LANGUAGES है। सवाल है was not originally in the eighth schedule of constitution. Eighth schedule जो कॉन्स्टिट्यूशन था इनमें से कौन सा नहीं था। अब ये क्वेश्चन मैंने जानबूझ के लाया थोड़ा डिफिकल्ट बनाने के लिए। ये दो क्वेश्चंस थोड़े डिफिकल्ट मैंने लाए। क्यों लाए डिफिकल्टी? क्योंकि जितना आप डिफिकल्टी लेवल को पकड़ेंगे उतना अच्छा है आपके लिए। यहां पे ट्रिक थोड़ा गड़बड़ हो जाएगा। मैंने आपको बोला ऊपर K T M P U S H push B A G bag O F off K T M. ये के टी एम तो दो बार आया, नीचे भी के टी एम है, सिंधी, चलो सिंधी लैंग्वेज आई ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट से। एन एम के, ये तो के फिर से आया, और फिर लास्ट में है मेडिकल में B D S, B D S. लेकिन के तो तीन बार आया, के तो तीन बार आया, नीचे ये, ये तो ये लाइन के नीचे अमेंडमेंट्स वाले हैं और लाइन के ऊपर फोर्टीन LANGUAGES है। के तो, के तो तीन बार आया, ये के, ये के, के तो तीन बार आया। अब सवाल है इनमें से कौन नहीं था पहले ओरिजिनली फोर्टीन में? तो ये फोर्टीन में तो ये दो के थे, लेकिन सवाल आपको बोलना है कि ये फोर्टीन LANGUAGES जो स्टार्टिंग के थे उनमें से नहीं होना चाहिए। सवाल है which of the following schedule language was not, was not लिखा है originally in the eighth schedule of Indian constitution. Originally कौन सा नहीं था? ये एन एम के वाला था। अब कैसे आप पहचानेंगे? के ए मैंने ऊपर बोला था, ए के ए मैंने ऊपर बोला था, ये के नीचे ए नहीं होगा, के ओ होगा, ठीक है ना। तो के ए कश्मीरी ऊपर के, अ, लाइन में है फोर्टीन LANGUAGES में, के ए कन्नड़ ऊपर के के टी एम में है, के टी एम में है फोर्टीन LANGUAGES के ओरिजिनली जो है, के ओ कोंकणी नमक में है, एन एम के में नमक में है। तो ये क्वेश्चन मैंने थोड़ा डिफिकल्ट के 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 इसलिए डाला क्योंकि आपको कंफ्यूजन होना चाहिए, और कंफ्यूजन को निकलने के लिए मैंने थोड़ा सा ट्रिक आपको बताया, आपको आइडिया हो गया होगा इस क्वेश्चन का आंसर कोंकणी है, क्योंकि सवाल था कि ओरिजिनली फोर्टीन लैंग्वेज में K T M push back of K T M में नहीं होना चाहिए। वही तो ओरिजिनली फोर्टीन LANGUAGES है, नीचे सिंधी नमक बीडीएस जो है वो बाद में आए। चलिए, which of the following languages was originally included. अब नॉट नहीं लिखा है, अब बोल रहा है कि जो इंक्लूडेड था एट्थ शेड्यूल में, मतलब फोर्टीन LANGUAGES जो थे पहले वाले। केटीएम की बात कर रहा है ये, केटीएम पुश बैक आप केटीएम के बारे में बात कर रहा है, ऑफ केटीएम, ये थे ओरिजिनली फोर्टीन LANGUAGES। तो सवाल इन्हीं के बारे में है कि which of the following was originally included, not नहीं लिखा है, was originally included in eighth schedule. बताइए मैथाली था क्या, संथाली नहीं, ये थाली थाली जहां पे आया, थाली थाली जहां पे आया वो तो नीचे है, अमेंडमेंट के जरिए आए। देखो भाई सिंधी, एन एम के नमक, और फिर मेडिकल में बी डी एस, ये एम वाला थाली है, एस वाला थाली है, मेथाली और संथाली। लेकिन सवाल ये नीचे वालों के बारे में इस टाइम नहीं है, सवाल है ये केटीएम पुश बैक ऑफ केटीएम के बारे में, ओरिजिनली फोर्टीन LANGUAGES के बारे में ये सवाल है अभी, है ना, ओरिजिनली यहां पे लिखा है। तो मैथाली तो नीचे मिला, ये तो मैथाली और संथाली तो लास्ट पे आई है LANGUAGES, मैथाली संथाली लास्ट पे आई है दो हज़ार तीन में। दो हज़ार तीन में जब अमेंडमेंट हुआ नाइंटी सेकंड अमेंडमेंट, तब आया ये एमबीडीएस, मैथाली संथाली डोगरी भी और बोडो भी।
तो ये तो नहीं है। सिंधी, सिंधी भी अमेंडमेंट से आया। कब? सिंधी नमक, सॉरी, सिंधी भी अमेंडमेंट से आया। पहली, पहला अमेंडमेंट जब हुआ तो पहली लैंग्वेज सिंधी ही ऐड हुई 1967 में, है ना, ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट से, ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट से। तो मराठा, मराठी है सही जवाब, तो इसका सही जवाब मराठी है, ठीक है, ठीक है। Which of the, ये K T M push back up, K T M में मराठी एक लैंग्वेज है। ओके, आपके सामने और एक क्वेश्चन है, अब थोड़े आसान होंगे। पहले दो क्वेश्चन थोड़े से कंफ्यूजिंग मैंने जबरदस्ती डाले थे। How many languages were added to eighth schedule by ninety second amendment act 2003? अरे नाइन्टी सेकंड अमेंडमेंट होता है वो लास्ट वाला अमेंडमेंट, आपको पता है मैंने ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट आता है पहले, फिर सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट आता है, फिर नाइन्टी सेकंड अमेंडमेंट आता है, और फिर और एक अमेंडमेंट आता है नाइन्टी सिक्स्थ, वो जो ओडिया को ओडिया में नाम बदल दिया गया। लेकिन ये नाइन्टी सेकंड अमेंडमेंट से बताइए मुझे मेडिकल में बीडीएस, मेडिकल में बीडीएस, तो कितने LANGUAGES आए? मैथिली, संथाली, बीडी क्या है? बोडो, डोगरी। तो ये चार LANGUAGES ऐड हुए, ठीक है ना। ओके, ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट में एक ही लैंग्वेज ऐड हुई, सिंधी। सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट से तीन LANGUAGES ऐड हुए, नमक, एन एम के, कौन कौन सी बता मुझे? नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी। नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी, ठीक है, कोंकणी ये लिखा है, नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आ, सवाल है which three LANGUAGES have been added to English, sorry to eighth schedule of constitution by seventy first amendment. अच्छा, सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट से तीन आए, नमक आया, एन एम के, तो ढूंढो एन एम के कहाँ है, एन एम के कहाँ है? ये है नेपाली, कोंकणी और मणिपुरी, ये है एन एम के। हम सातवें क्वेश्चन पे पहुंचे क्या? ओहो नहीं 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 नहीं, नेम द, ओहो ओहो, हम तो इधर ही थे, ओ sorry sorry sorry. Name the first language added to it. अरे पहली लैंग्वेज जो ऐड हुई अमेंडमेंट के जरिए, बाय एंड अमेंडमेंट एक्ट, वो तो सिंधी आई, सिंधी ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट 1967 है, ठीक है। ओके, एनएम के नमक तो बाद में आया, नमक तो बाद में आया सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट से, ये, ये ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट से आया। जरा इन दोनों को मिलाओ, निकलता कितना है, इक्वल, इन दोनों को एडिशन करो तो निकलेगा 92। तो 92 अमेंडमेंट से वो बाद लास्ट वाला आया, वो चार LANGUAGES, मेडिकल में बीडीएस, मैथिली, संथाली, बोडो, डोगरी। Which of the following amendment act is related to eighth schedule? हाँ, ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट भी, सेवेंटी फर्स्ट भी, नाइन्टी सेकंड, ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट से सिंधी आया, सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट से नमक आया, एन एम के, नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी। और फिर नाइन्टी सेकंड अमेंडमेंट से बताओ, बताओ मुझे चार LANGUAGES आई, कौन कौन सी language? Sorry sorry sorry, medical में B D S, okay. Ninety six amendment में कोई लैंग्वेज नहीं आई, लेकिन वो चेंज किया गया, O R I Y A को, O R I Y A को नाम चेंज किया गया, स्पेलिंग चेंज की गई ओडिया में, ठीक है। तो ऑल ऑफ the above सही जवाब है, ये चारों अमेंडमेंट्स है related to eighth schedule of Indian constitution. Which of the following language is not included, इनमें से कौन सा नहीं है आठवें शेड्यूल में, मुझे बताओ। देखो भाई, K T M push back of K T M, इनमें से मुझे बताओ जरा कहीं पे ई है क्या?
बता मुझे इनमें से ई है क्या? और नीचे आपको पता है सिंधी, नमक और एमबीबीएस, ई कहीं नहीं है, तो इंग्लिश आप कह सकते हैं आठवें शेड्यूल में नहीं है। कश्मीरी, उर्दू, हिंदी, डोगरी ये जो है ये बाकी आठवें शेड्यूल में है। ये अच्छा एक बात कहूं, जे एंड के की ऑफिशियल LANGUAGES ये सारी हैं, इंग्लिश, कश्मीरी, उर्दू, हिंदी, डोगरी, ये सारी LANGUAGES जो है वो जे एंड के की ऑफिशियल LANGUAGES है। लेकिन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के एट्थ शेड्यूल में सिर्फ ये चार LANGUAGES आपको दिखेंगी, कश्मीरी से के, यू से यहाँ पे पी यू, एच यहाँ पे पी यू एस एच और डी यहाँ पे, डी यहाँ पे आता है नीचे लास्ट में, मेडिकल में B D S, B D S, तो डोगरी तो लास्ट में आता है, ठीक है ना, 2003 में। ये मैंने आपको बताया, एनएमके आपका सही जवाब है इसका। Next question, which of the following is not included in eight, not included in eighth schedule. Rajasthani R लिखा है कहीं क्या? राजस्थानी नहीं है। गुजराती भी है, कश्मीरी भी है, डोगरी भी है। आर पढ़ा आपने, राजस्थानी पढ़ा आपने? नहीं पढ़ा ना। कितने LANGUAGES इनिशियली थे? इनिशियली, इनिशियली 14 LANGUAGES थे, बात खत्म। हाँ, 8 LANGUAGES अमेंडमेंट के जरिए आए अगर ऐसा सवाल होता। 5 LANGUAGES जे एंड के के ऑफिशियल LANGUAGES है। हाँ, आजकल कितने LANGUAGES है? इनिशियली नहीं, अगर यहां पे इनिशियली नहीं होता, अगर सवाल होता कि बताइए कितने LANGUAGES है total eighth schedule of Indian constitution में, वो है 22, क्योंकि 14 पहले थे, फिर 8 आए और टोटल हुए 22। ओके, चलिए next question, which are the following language was added in the eighth schedule of constitution. बता मुझे, एट 2003 में, ये 2003 अभी मैंने आपको बताया लास्ट वाला अमेंडमेंट, मेडिकल में बीडीएस, तो कितने LANGUAGES ऐड हुए? 4, मैथिली, संथाली, बोडो, डोगरी। अब सवाल है थाली, थाली आपको जहां पे है वही आंसर आपका ये है थाली, संथाली, संथाली, ठीक है ना, बस तो आसान है, आपने क्लियर हो गया होगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो इस यूट्यूब चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.